स्वाति मालीवाल ने दिखाए सबूत, जज साहब हैरान। kejriwal का खेल खराब, डर गए विभव। धमकी का नया केस, विभव की वजह से फंसी आप। नमस्कार, आप देख रहे हैं N M F news में आपके साथ Shabnam. स्वाति मालीवाल अब डटकर गुंडागर्दी दिखाने वाले, उनके साथ मारपीट करने वाले बिभव कुमार का सामना कर रही हैं। स्वाति मालीवाल का आरोप है कि उन्हें रोकने के लिए, शिकायत वापस लेने के लिए तमाम तरह की धमकियां दी जा रही हैं। अब इसी बीच कोर्ट में बिभव कुमार की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। इस दौरान स्वाति मालीवाल भी कोर्ट में पेश हुई। जब स्वाति को गलत ठहराते हुए विभव के वकील ने दलीलें दी, उल्टी सीधी बातें कही, कौरवों और द्रौपदी का जिक्र कर मामले को अलग ही लेवल पर ले जाने की कोशिश की, तो स्वाति मालीवाल कोर्ट में रो पड़ी। जिसके बाद स्वाति ने कोर्ट में जो बातें कही उससे आम आदमी पार्टी का बुरा हाल हो गया। खैर, आगे कुछ बताएं, पहले विभव के वकील ने कोर्ट में क्या दलीलें रखी, चलिए बताते हैं। स्वाति मालीवाल ने सी एम हाउस के ड्राइंग रूम को जानबूझकर चुना था क्योंकि वहां पर कोई सी सी टी वी नहीं था। वह जानती थी कि वहां सी सी टी वी नहीं है, इसलिए उन्होंने इस जगह को चुना ताकि वो बाद में सुविधा के अनुसार आरोप लगा सकें। ये एक सुनियोजित था, मेरे मुकव्विल की छवि जानबूझकर खराब की जा रही है क्योंकि उन्हें लगता है कि kejriwal से मिलने नहीं देने के लिए विभव जिम्मेदार हैं। तो बिभव कुमार को बचाने के लिए न सिर्फ आम आदमी पार्टी मैदान में कूद पड़ी है, बल्कि विभव के वकील ऐसी ऐसी दलील दे रहे थे जिससे सी एम साहब खुद घिरते नजर आ रहे हैं। विभव के वकील ने कोर्ट में दलील दी कि जहां पर यह वारदात हुई वहां सी सी टी वी नहीं था। अब सवाल तो यही खड़ा हो रहा है कि kejriwal अगर बेडरूम में सी सी टी वी लगवा सकते हैं तो उन्होंने ड्राइंग रूम में सी सी टी वी क्यों नहीं लगवाया, क्योंकि वहां तो लोग आते जाते भी हैं, जहां कुछ घटना घटित होने का डर भी हो सकता है, वहां सी सी टी वी नहीं लगवाए गए। इससे तो कहानी में कुछ दाल में काला ही नजर आ रहा है। खैर, उसके बाद स्वाति मालीवाल के वकीलों ने जो बातें कोर्ट में कही हैं उससे विभव का खेल बिगड़ता दिखाई दे रहा है। स्वाति मालीवाल की तरफ से कोर्ट में कहा गया, सुरक्षा अधिकारी ने आखिर क्यों पुलिस को फोन नहीं किया, उन्हें वेटिंग रूम में बैठने की इजाजत दी गई, तो फिर इसमें अतिक्रमण का सवाल कहां से उठता है। खैर, अब जिस तरीके से दलीलें दोनों पक्षों की ओर से रखी गई हैं उससे तो हालात बता रहे हैं कि विभव को राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। स्वाति मालीवाल ने कोर्ट में इसके साथ ही ये भी कहा, मेरा बयान दर्ज करने के बाद आप नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मुझे बी जे पी का एजेंट कहा गया, उनके पास एक बड़ी ट्रोल मशीनरी है, उन्होंने मशीनरी को पंप किया है, आरोपी को पार्टी के नेता ही मुंबई ले गए, अगर उसे जमानत पर रिहा किया गया तो मुझे और मेरे परिवार को खतरा होगा।
यानी कि अब स्वाति ने अपने आप को बिभव कुमार से जान का खतरा बताया है, जिससे बिभव कुमार फंसता नजर आ रहा है। कोर्ट ने विभव पर अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। जल्द पता चल जाएगा कि विभव को राहत मिलेगी या फिर आफत और बढ़ेगी, क्योंकि स्वाति मालीवाल ने इस मामले में ध्रुव राठी का नाम भी ले लिया है। स्वाति मालीवाल का कहना है कि जब से उन्होंने केस करवाया है और ध्रुव राठी ने उनके खिलाफ वीडियो बनाया है, तब से उन्हें जान से मारने की, रेप की धमकी दी जा रही है। स्वाति के आरोपों पर अब बी जे पी ने आम आदमी पार्टी को घेरना शुरू कर दिया है, हल्ला बोल दिया है।
फिर दुष्प्रचार और अब किस प्रकार से हिंसा और अत्याचार करने पर उतर आई है आम आदमी पार्टी, यही उनका व्यवहार बन चुका है। जिस प्रकार से एक राज्यसभा सांसद, आम आदमी पार्टी की महिला सांसद को आम आदमी पार्टी के मुखिया के निवास पर ही पीटा जाता है, उसकी पुष्टि भी आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह करते हैं। परंतु आज चौदह दिनों के बाद भी Arvind Kejriwal अपनी जुबान नहीं खोल पा रहे हैं। जब सवाल पत्रकारों के द्वारा पूछा जाता है तो वो माइक ढकेल देते हैं और उल्टा कभी जो पीड़िता है उसका चरित्रहरण करते हैं, कभी विक्टिम शेमिंग करते हैं। उनके मंत्री आकर कहते हैं कपड़े कितने फटे, लंगड़ा नहीं रही थी। और अब हम देख रहे हैं कि यूट्यूबर्स और बाकी ऑनलाइन ट्रोल्स के माध्यम से न केवल उनको विक्टिम शेम किया जा रहा है, बल्कि उनको बलात्कार करने की और मारने की धमकी भी दी जा रही है। ये A A P का मतलब एंटी औरत पार्टी बन चुका है। इसीलिए तो Arvind Kejriwal अपनी राज्यसभा सांसद के साथ, एक महिला के साथ नहीं है, वो बिभव कुमार को संरक्षण दे रहे हैं। बिभव कुमार उन्हीं के घर से गिरफ्तार हुए, उन्हीं के घर से सी सी टी वी फुटेज भी गायब हो गया है। हमने देखा फोन की फॉर्मेटिंग भी हो गई है। तो जो निर्भया आंदोलन से निकली हुई पार्टी है, आज किस प्रकार से महिला उत्पीड़न करने वाले व्यक्ति के साथ खड़ी है, जबकि संजय सिंह ने कहा है कि इसी व्यक्ति ने उत्पीड़न किया था। तो यह दिखाता है कि इनका असली चेहरा और चरित्र क्या है। आज दिल्ली पुलिस को तो संज्ञान लेना ही चाहिए, परंतु Arvind Kejriwal जी को भी जवाब देना चाहिए कि पहले उन्होंने स्वाति मालीवाल को पिटवाया और अब उनको जान से और धमकी दे रहे हैं मारने की और बलात्कार करने की जो धमकियां दी जा रही है वो किसके इशारे पर दी जा रही है।
तो अब ना सिर्फ विभव के बल्कि kejriwal चारों तरफ से फंस रहे हैं। अगर धमकी वाले मामले की जांच शुरू हुई तो आप पर नया काल आने पर कोई नहीं रोक पाएगा। तो अब kejriwal का बुरा हाल स्वाति मालीवाल केस में होता जा रहा है। इस खबर पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं।